नमस्कार, मैं सुरंजना, आप देख रहे हैं ek news 24। Narendra Modi की सरकार के 9 साल पूरा होने के उपलक्ष्य में मोतिहारी ऑडिटोरियम में एक कार्यक्रम में भाग लेने के लिए राज्यसभा सदस्य और पूर्व डिप्टी सीएम सुशील कुमार मोदी पहुंचे। साथ ही उन्होंने 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर खोल दिया है पहला पत्ता। आइए जानते हैं अब खबर विस्तार से। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar 23 जून को पटना में विपक्षी दलों की बैठक करने वाले हैं। इस बैठक में कई दलों के नेताओं का जुटान होने वाला है। इस विपक्षी एकता की बैठक को लेकर रविवार 11 जून को राज्यसभा सदस्य और बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री इस विपक्षी एकता की बैठक को लेकर रविवार 11 जून को राज्यसभा सदस्य और बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने तंज कसा और cm nitish kumar पर हमला बोला है। बिहार के पूर्व डिप्टी सीएम सुशील कुमार मोदी ने नरेंद्र मोदी की सरकार के 9 वर्ष पूरा होने के उपलक्ष्य में मोतिहारी ऑडिटोरियम में व्यापारी सम्मेलन कार्यक्रम में भाग लेने पहुंचे थे। सुशील मोदी ने कहा कि nitish kumar की हैसियत अब एक मुंशी की हो गई है। मुंशी की तरह विपक्षी दलों के नेताओं को फोन कर बारी बारी से सभी को एकत्रित करने की सूचना दे रहे हैं, जबकि इनको कोई स्वीकार नहीं कर रहा है। साथ ही आपको बता दें, पूर्वी चंपारण से राधा मोहन सिंह उम्मीदवार होंगे। सुशील कुमार मोदी ने कहा कि देश के प्रधानमंत्री तेली जाति से आते हैं, गृह मंत्री वैश्य जाति से हैं, वैश्य समुदाय के नेता दोनों पद पर आसीन हैं। एक बार फिर 2024 के लोकसभा चुनाव में आप सभी मिलकर नरेंद्र मोदी की सरकार को फिर से लाएं। सुशील मोदी ने 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव के लिए पत्ता खोलते हुए यह कह दिया कि पूर्वी चंपारण लोकसभा से बीजेपी के उम्मीदवार राधा मोहन सिंह होंगे। यहां बता दें कि राधा मोहन सिंह ने 2019 के लोकसभा चुनाव में नामांकन के दौरान पार्टी की गाइडलाइन के तहत उम्र सीमा को लेकर कहा था कि ये उनका अंतिम चुनाव बताया है। वहीं सुशील मोदी ने कहा कि nitish kumar देश के पीएम नरेंद्र मोदी से मुकाबला करते हैं। 2024 के लोकसभा चुनाव में कांग्रेस, आरजेडी समेत जेडीयू का खाता नहीं खुलेगा। nitish kumar को लेकर सुशील मोदी ने कहा कि आप तो फोन कर देश भर के विपक्षी को कहते हैं आ जाइएगा, आप मुंशी या पीए का काम कर रहे हैं। आपको गलत फहमी हो गई है कि विपक्षी नेता मान लेंगे। आपसे ज्यादा ताकतवर ममता बनर्जी हैं, जिन्होंने अपने बलबूते पर 215 एमएलए जीता है। आपसे ज्यादा ताकतवर अरविंद केजरीवाल हैं, जिनकी 2 राज्यों में सरकार है। तो सुना आपने कि किस तरह से बिहार के पूर्व डिप्टी सीएम सुशील कुमार मोदी ने विपक्षी एकता की बैठक को लेकर तंज कसते हुए मुख्यमंत्री nitish kumar पर हमला बोला है।
फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही। ऐसे तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए देखते रहें ek news 24 और हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे Facebook page को फॉलो करें और हमारे वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।